हर्याना राज्जी बाल कल्यान परिशत की तरफ से आज सी राज्जी स्तरिय बाल महत्सव का आगास हूँ यहां महत्सव आज फारीदबाद में स्तेर मानव रचना विश्विद्याले के प्रांगण में संपन हुआ इस कारक्रम में मुख्यातीती के तोर पर तिगाउं भाजपा विधायक राजेश नागर और बढखल विधायका सीमा त्रुखा मौके पर मौजूद रहे इस मौके पर विधायक राजेश नागर ने बच्चों की भिन भिन प्रकार की प्रतियोगी दाएं देखी और उनकी प्रिशन साभी की। विधायक राजेश नागर ने प्रसनचित होकर प्रतियोगी बच्ची को अपने हातों से लड़ो खिलाकर उसे आश्रिवात दिया। तस्वीरों में दिखाई दी रहा ही नजारा मानव रशना विश्विद्याले परिदबात का है। जहां पर आज हरियाना राज्ये बाल कल्यान परिशत की तरफ से राज्ये इस तरिये बाल महुचसव का आयोजन शुरू किया गया है। यहां पर मुख्यादीती की तोर पर लगाम विधायक, राजेश नागर और बढखल की विधायका सीमा त्रका मौजूद है। इस मौके पर प्रतियोगिता को देखते हुए विधायक ने बच्चों को आश्रिवाद दिया और उनके उज्वल भविश्य की कामना है। हम आपको बता दें कि यहां ओचसा पूरे हर्याणा के 22 जिलो में आयोजिन किया जाएगा जिसमें लगभाग 1520 बच्चे हिस्सा लेंगे। को अपना कॉलिज दिया और इस तरह के कारेकरम होते रहें क्योंकि बच्चों को अपना टैलेंट दिखाने के लिए एक प्लेटफर्म की जूरत होती है। और पूरे हर्याना से हमारे फ्रिदाबाद में बच्चे आये हैं वह यहां पर फर्फर्फर्म कर रहे हैं और आपने देखी परफॉर्मेंस उनकी छोटे-छोटे बच्चे जिनके अंदर बहुत टैलेंट बढ़ा हुआ है। और याज उनको मौका मिला एक फ्रिद पर्फर्म मिला किसे वह अपना उनर यहां दिखा सकती। बच्चिया हमारे लिए लड़ू लेकर आई थी। बलकि लड़ू के हक्तार हो हैं जो इतने चोटी-चोटी बच्चिया कितना अच्छा पर्फर्म कर रही थी हैं तो इसलिए उनको लड़ू प्लाई। यह आर जीत तो दोनों और पार्ट थी हार के भी आदमी जीत सकता है और जीतने वाला यह नहीं के हमेशाद जीतते रहेगा। हारने वाले को भी कोशिश करनी कि आगली बार वो भी जीते। फरीदाबाद के मानव रचना के जो हमारे सभी लोग हैं जिसमें विशेश जोर से अमी जी और प्रशान्थ भल्ला जी उनका भी अब हार प्रकट करना चाहती हूं कि पूरे हर्याने के बच्चों को आज इसी स्थान पर एकत्रित किया गया और जैसा भी हमने जाकर के देखा सोलो डांस, सोलो सिंगिंग, ग्रूप डांस और ग्रूप सिंगिंग, फिर बेस्ट ड्रामे बाज और सबसे जादा जो खुबसूरत चीज मुझे लगी कि जहां हम डांस को देख रहे थे और गानों को सुन रहे थे उसमें फोक टच जादा है यह ऐसे कारक्रम चलते हैं, यह हमारी एक केलेंडर का हिस्सा बन जाने चाहिए और परवीन अत्री जी जिस प्रकार से इसे पूरे हर्याने में टेक अप कर रहे हैं, मैं सोच क्यों कि आने वाले समय में यह और बहतर होंगे और जादा से जादा लोगों तक अपना पेगाम पहुंचाने में सक्षम रहेंगे